बहुत समय पहले की बात है, फूलपुर में एक बहुत बड़ा फलो का बगीचा था जहां से वहां के व्यापारी फल लेकर मंडी में बेचते थे उसी मंडी में पूजा नाम की लड़की भी फल बेचने आया करती थी, पर उसे मंडी के कुछ व्यापारी पसंद नहीं करते थे और उसका कारण था पूजा का अच्छा व्यवहार, जिसके कारण ज्यादा से ज्यादा ग्राहक उसके पास फल खरीदने जाते थे और इसी लिए वो लोग पूजा के लिए तरह तरह की दिक्कतें पैदा करते थे, जिसकी वजह से उसको बेचने के लिए फल मिलते नहीं थे ये फूजा अगर बगीचे में मेरे से पहले पहुँच गई, तो फल लेकर मंडी चली जाएगी, फिर सब इसी से फल खरीदेंगे, पुझे इसे किसी भी तरह रोकना होगा, हाँ, ये तरीका सही रहेगा, कोई है, कोई मेरी मदद करो, मदद करो क्या हुआ काका? महेश ने ऐसी चाल चली, कि पूजा उसके जाल में फस गई, उसने जान बूज कर अपने बैल को भगा दिया, और पूजा को उसके पीछे भेज दिया, ताकि वो समय पर बगीचे में न पहुँच सके मैं तो चला बगीचे से फल लेने जब तक पूजा बैल को वापस लेकर आए, बगीचे का सारा फल लोग ले जा चुके थे पूजा बचे हुए थोड़े बहुत फल लेकर मंडी जाती है, लेकिन महेश के बैल को पकड़ने के चकर में उसका इतना समय बरबाद हो गया था, कि वो आज भी मंडी देर से पहुची, जब मंडी बंद होने वाला था अब आज भी मेरे फल नहीं बिकेंगे पूजा दुखी होकर वहां से चली गई और एक पेड़ के नीचे बैठ कर रोने लगी हर रोज यही होता है, कभी समय पर मंडी नहीं पहुच पाती पूजा के साथ रोज-रोज यहीं होने लगा वहर रोज फल लेने बगीचे की तरफ चाती लेकिन मंडी के दूसरे व्यापारी रोज उसे किसी न किसी काम में उलजा देते थे जिससे वो कभी भी सही समय पर बगीचे में नहीं पहुच पाती थी जिससे वो फल लेकर मंडी भी समय पर नहीं पहुच पाती थी हर रोज वो इसी तरह दुखी होकर उसी पेड़ के नीचे बैठ जाती थी पूजा बहुत दुखी थी तभी अचानक उसे पीछे से एक आवाज सुनाई दी पूजा? पूजा? अचानक से आवाज सुनकर पूजा चौँक गई और जैसे ही उसने पीछे मुड़ कर देखा तो वो डर गई क्योंकि उससे वही पेड़ बात कर रहा था जिसके नीचे वो बैठी थी दरो मत पूजा तुम तुम बोल कैसे सकते हो? मैं एक जादूई पेड़ हूँ और मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ जादूई पेड़? हाँ, और मैं तुम्हारी परेशानी जानता हूँ कि कैसे तुम्हें लोग बपीचे में पोहुचने से रोकते हैं वह तुम्हारी मदद करने के स्वभाव का गलत फायदा उठाते हैं इसलिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा मदद? पर कैसी मदद? तुम्हें मंडी में बेचने के लिए फल चाहिए न? वो मैं तुम्हें दूँगा वो भी जितनी और जैसे फल चाहो उतनी पर आप पर तो एक फल भी नहीं लगा है वो भी आ जाएंगे जैसे ही पेड ने ऐसा कहा उस पेड में तरह तरह के फल आने लगे पूजा ये देख आश्चरे चकित हो गई पूजा तुम रोज जितने चाहो उतने फल मुझसे ले जा सकती हो इससे तुम मंडी समय पर पहुच कर अपने फल आराम से बेच सकती हो पूजा ये देख के खुश हो गई अब वो रोज उस पेड के पास जाती थी और अपनी पूरी टोकरी तरह तरह के फलों से भर कर मंडी में बेचने चली जाती थी उसके फल इतने ताजे और खुबसूरत रहते थे कि सारे लोग उसी से फल खरीदने लगे ये देख कर बाकी व्यपारियों को जलन होने लगी महेश को पूजा पर शक होने लगा क्योंकि अब वो फल लेने बगीचे में भी नहीं जाती थी इतने सारे ताजे फल पूजा को रोज कहां से मिलते हैं अब ये बगीचे में भी नहीं जाती जरूर कोई बात है इसका पीछा करने से ही असली बात का पता चलेगा अगले दिन महेश ने पूजा का पीछा किया और उसने देखा पूजा फिर से उसी पेड के पास जाकर उससे बातें करने लगी पेड भाई मैं फल लेने आ गई कृपिया मुझे धेर सारे फल दे दो ऐसा बोलते ही पेड में धेर सारे फल आ गई महेश ये देखकर हिरान हो गया वह चुपचा पूजा को देखता रहा ये देखकर महेश ने एक योजना बनाई पूजा के जाने के बाद महेश भी उस जादूई पेड के पास गया और उसने वही बोला जो पूजा ने बोला था महेश के बार बार बोलने पर भी पेड में एक भी फल नहीं आए ये देख महेश को गुस्सा आ गया और उसने तै कि वो किसी भी तरह उस पेड के फल लेकर रहेगा महेश ने पेड काटने की बहुत कोशिश की लेकिन उसे काट नहीं पाया तब पूजा वहां आती है और महेश को पेड काटते देखती है और डर के उसके पास जाती है ये क्या कर रहे हो काका? इस पेड को मत काटो पूजा मुझे सच्चाई का पता चल चुका है ये एक जादूई पेड है यही तुमें इतने अच्छे अच्छे फल देता है ना? लेकिन अब मैं इसे काट कर अपने घर ले जाओंगा चलो, हटो यहां से लगता है ये ऐसे नहीं कटेगा अब इंगाम जाकर बड़ा हत्यार लेकर आता हूँ महेश बड़ा हत्यार लेने गाम की ओर जाता है ये देख पूजा पेड़ के पास जाकर विनती करती है पेड़ भाई, पेड़ भाई, अब आपकी सच्चाई लोगों को पता चल चुकी है अब आप यहां सुरक्षित नहीं है आप यहां से चले जाइए पूजा के ऐसा कहते ही पेड़ के चारो और एक रोशनी फेलने लगी और देखते ही देखते उस पेड़ में एक इंसान का रूप ले लिया ये देख पूजा के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा धन्यवाद पूजा, मैं परिलोग का एक राजकुमार हूँ बहुत साल पहले मैंने गलती से एक रिशी की तपस्या भंग कर दी थी और उन्होंने मुझे पेड़ बनने का श्राप दिया था और कहा था कि जब तक कोई मुझे खुद अपने मन से यहां से वापस जाने को नहीं कहता तब तक मैं पेड़ ही बना रहूंगा आज तुमने मुझे यहां से जाने को बोल कर मुझे श्राप मुक्त कर दिया चलो अच्छा है आप अब हमेशा के लिए श्राप मुक्त हो गए हाँ तुम बहुत ही अच्छी लड़की हो येलो इस फल के बीज अपने घर में लगा देना फिर तुम्हें कभी फलों की कमी नहीं होगी फल पूजा को देकर राजकुमार वहां से गायब दो गया पूजा ने उस फल का बीज अपने घर में लगा दिया और देखते ही देखते उस बीज ने एक पेड का रूप ले लिया और उसमें तरह तरह के फल लग गए अरे वाँ ये तो एक जादूई पेड है उस दिन के बाद पूजा को कभी भी फलों की कमी नहीं होई वह जो भी फल चाहती थी जादूई पेड उसे दे देता सोनपुर एक खुबसूरत जगह थी जो चारो और से हरे भरे पहाडों से खिरी हुई थी पेड पौधों के साथ वहाँ धेर सारे जरने और तालाब थे जिससे वहाँ की सुन्दरता और भी बढ़ जाती थी और यहीं कारण था कि वहाँ के तालाब और जन्रे हमेशा पानी से भरे रहते थे क्योंकि पेडों के कारण वहाँ कभी बारिश की कमी नहीं होती थी इसलिए वहाँ के लोग बहुत खुशाल थे सब लोग बहुत खुश थे और होते भी क्यों नहीं फसल इतने अच्छे जो लगे थे पर शायद उनको यह पता नहीं था कि यह खुशी ज्यादा दिन तक चलने वाली नहीं थी क्योंकि सोनपुर में कुछ ही दिनों में एक आदमी वहाँ लकड़ी का कारखाना खोलने आया था और कारखाने का मालिक बहुत ही लालची था अब आप लोगों को खेती करने की कोई जरूरत नहीं है आप सब मेरे लकड़ी के कारखाने में नौकरी कर सकते हैं उसके बदले आपको अच्छे पैसे भी मिलेंगे इतने पैसे जितने आप खेती करके कभी कमा नहीं सकेंगे गाव के लोग भोले भाले थी इसलिए कारखाने की मालिक के बात में आ गए पर बाकी गाव वालों के साथ मोहन भी वहाँ खड़ा था जो पढ़ा लिखा और समझदार था और इसलिए उसे कारखाने के मालिक की बात खटकने लगी पर हमें नौकरी देने के बदले तुम्हें क्या चाहिए? हाँ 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 बहुत अच्छा सवाल किया है मुझे तो बस कारखाने के लिए थोड़ी जमीन और आपके जंगल की कुछ लकड़ियां चाहिए पर इससे तो जंगल खत्म हो जाएंगे और जंगल नहीं रहेंगे तो बारिश नहीं होगी ये तो हमारा बहुत बड़ा नुकसान होगा देखा गाम वालों लगता है ये चाहता ही नहीं है कि गाम की तरक्की हो और आप लोग अच्छी जिंदगी गुजारो क्या आप लोग भी यही चाहते हैं आप सही कह रहे हैं गाम की तरक्की से हम सब का फाइदा होगा और यहां इतने सारे पेड़ हैं थोड़े बहुत कट भी जाएंगे तो क्या होगा नहीं मेरी बात सुनो मोहन ने गाम वालों को समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन सब लोग कारखाने के मालिक के बहकावे में आ गये थे और उसकी किसी ने नहीं सुनी और देखते ही देखते गाम में लकड़ी का कारखाना खुल गया अब इस जंगल की लकड़ी काट कर मैं खूब पैसे कमाऊंगा जाओ और तेजी से लकड़ीयां काटना शुरू करो जाओ जल्दी जाओ लकड़ी कार खाने के मालिक के आदेश पर उसके आदमियों ने सोर शोर से पेड़ों को काटना शुरू कर दिया और कुछ ही सालों में सोनपुर के हरे भरे जंगल वीरान होने लगे अब वहाँ पहाड तो थे पर उसमें पेड़ नाम मात्र के बच गए जिसके कारण वहाँ बारिश भी कम होने लगे जिसके कारण आसपास के तालाब और ज़र्ने भी सूखने लगे मोहन ये सब देख कर बहुत दुखी था आखिर मुझे जिस बात का डर था वही हुआ लकडी के कारणे की वजह से ना पहाड में पेड़ बचे ना तालाब में पानी अब क्या होगा पता नहीं मोहन का डर बिलकुल सही था पेड़ काटने की वजह से सोनपुर में अब बहुत कम बारिश होने लगी जो खेती तो दूर की बात पीने के लिए भी पूरी नहीं थी जिससे गाम वाले परेशान हो गए ये तालाब भी सूख गया अब हम खेतों में सिचाई कैसे करेंगे वैसे ही बस कार खाने में मिले पाइसों से घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है उपर से बारिश भी नहीं हो रही जिसे हम खेती कर सकें ओ कुए में तो पानी ही नहीं अब हम पीने का पानी कहां से लाएंगे बिना पानी के घर में खाना कैसे पकेगा पानी की समस्या पूरे गाव में फैल गई जिसे सब लोग चिंती थे और इसका उपाय सोचने के लिए इकठा हुए गाव वालों हमारे गाव में बहुत बड़ी समस्या आ गई है बारिश ना होने की वजह से ना पीने के लिए पानी बचा है और ना ही सिंचाई के लिए अरे हमें तो पानी लाने के लिए दुसरे गाम जाना पड़ता है ये सब उस लकडी के कारखाने की वज़य से हुआ है मैंने पहले ही चेतावनी दी थी पर तब मेरी किसी ने नहीं सुनी ये उसी का परिणाम है अरे लकडी के कारखाने को क्यों दोश दे रहे हो मोहन बिलकुल सही कह रहा है इससे पहले हमारे गाव में बारिश की समस्या कभी नहीं हुई ये सब पेड़ काटने की वजह से ही हुआ है ये मोहन तो कुछ भी बोलता रहता है इसकी बात का भरोसा मत करना बारिश और पेड़ों का आपस में क्या लेना देना मोहन बिलकुल सही कह रहा है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है हां हां तुमने कहा था बस कुछी पेड काटोगे पर तुमने तो पूरा पहाड साफ कर दिया हां ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है इससे पहले कि ये गाम वाले मिलकर मेरी धुलाई करें मुझे यहां से भ मोहन अब तुम ही बताओ हमें क्या करना चाहिए जिससे हमारा गाव और हमारे पहाड पहले की तरह सुन्दर और खुशाहाल हो जाए इसका बस एक ही उपाय है हमें फिर से धेर सारे पेड लगाने चाहिए हम पेड लगा तो लेंगे पर उन्हें बड़े होने में तो काफी सम में लगेगा तब तक हम क्या करेंगे तब तक हमें जितनी भी बारिश हो उसका पानी ज्यादा से ज्यादा जमा करना चाहिए जिससे हमारे पानी की समस्या थोड़ी कम हो जाए सही कहा मोहन हम ऐसा ही करेंगे मोहन की बात अब गाम वालों को समझ में आ गई थी इसलिए उन्हें गाम के पहाडों में और आसपास धेर सारे पेड लगाए और बारिश का पानी जमा करने का उपाय भी किया अगर हम मोहन की बात पहले ही मान लेते तो ये सब कभी नहीं होता बिल्कुल सही कहा कोई बात नहीं सीखने का कोई समय नहीं होता वो कहते हैं ना जब जागो तभी सवेरा और देखते ही देखते कुछ ही सालों में सोनपुर के पहाड फिर से हरे भरे हो गए और पहले की तरह वहां भारी मात्रा में बारिश होने लगी जिससे वहां के तालाब और ज़रने फिर से पानी से भर गए और वहां के लोगों की समस्या हमेशा के लिए खतम हो गई और उनको पेडों का महत्व भी समझ में आ गया कितना सुन्दर लग रहे हैं ये पहाड हाँ अब हम किसी भी हालत में ये पेड नहीं काटने देंगे क्योंकि हमें समझ में आ गया है कि हमारी जिन्दगी में पेड कितने महत्व पूर्ण होते हैं